एक ये क्या है, अनघा नाम की एक ये लड़की है, ये गर्ल है अनघा, इसका नाम क्या है, अनघा नाम है। और इनका स्कूल का एक ट्रिप जा रहा है। तो क्या है, जो ये स्कूल का जब ट्रिप जा रहा है तो जो अनघा है वो क्या है बेटा, फर्स्ट टाइम स्कूल के ट्रिप पर जा रही है और ये बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है। तो ये क्या है, पुणे से आ, मतलब पुणे से लेट नाइट के अंदर ये वाराणसी तक यानी कि यूपी तक जाना है और ये पुणे महाराष्ट्र में है, तो यूपी तक जाना है। तो जब इसकी मदर इसे छोड़ने के लिए स्टेशन पर जाती है बाकी स्टूडेंट्स के पास या टीचर्स के पास, तो जो इसकी मदर है वो टीचर से कहती है, hello students, how are you. बच्चों, हमारी सिक्स क्लास की जो पॉलिटिकल चल रही, सॉरी सिक्स क्लास की History चल रही है और बेटा इसके अंदर हमारे फाइव चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं History में। आज हम सिक्स चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। बेटा स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, now let's start. Today we will start our new chapter, new questions. New chapter is बेटा new chapter number six, new questions and ideas. Chapter number six है बेटा न्यू क्वेश्चंस एंड आइडियाज़। तो आज का जो हमारा चैप्टर है इसके अंदर हम जो नए नए विचार हैं, नए नए क्वेश्चंस हैं, प्रश्न हैं, आइडियाज़ हैं, आज हम इसके अंदर उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले बेटा देखिए मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाती हूँ। तो देखिए बेटा जिस तरह से आपके तो देखिए बेटा जिस तरीके से आपके स्कूल के अंदर बेटा देखिए जैसे कोई भी आ, स्कूल का ट्रिप जाता है तो जो स्कूल का ट्रिप होता है उसके अंदर क्या है बेटा, जैसे आप लोगों को क्या है बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है कि हमें क्या है स्कूल के ट्रिप के अंदर जाना है और आप क्या बड़े एक्साइटेड होते हो, बहुत खुश होते हो। तो वो स्कूल का ट्रिप चाहे कहीं भी जा रहा हो, तो उसी प्रकार से देखिए बच्चा ये एक ये क्या है अनघा नाम की एक ये लड़की है, ये गर्ल है अनघा, इसका नाम क्या है अनघा नाम है और इनका स्कूल का एक ट्रिप जा रहा है। तो क्या है जो ये स्कूल का जब ट्रिप जा रहा है तो जो अनघा है वो क्या है बेटा फर्स्ट टाइम स्कूल के ट्रिप पर जा रही है और ये बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है। तो ये क्या है, पुणे से आ, मतलब पुणे से लेट नाइट के अंदर ये वाराणसी तक यानी कि यूपी तक जाना है और ये पुणे महाराष्ट्र में है, तो यूपी तक जाना है। तो जब इसकी मदर इसे छोड़ने के लिए स्टेशन पर जाती है बाकी स्टूडेंट्स के पास या टीचर्स के पास, तो जो इसकी मदर है वो टीचर से कहती है कि जो ma'am do you do tell this childrens कि जो वो क्या कहती है कि मैम आप बच्चों को भगवान बुद्ध के बारे में भी बताना और इन्हें सारनाथ और इन बच्चों को सारनाथ भी दिखाना ताकि इन बच्चों को क्या है इसके बारे में नॉलेज हो सके। तो देखिए बेटा जो टीचर्स होते हैं वो उन्हें उन सब बच्चों को क्या है भगवान बुद्ध के बारे में बताते हैं। तो वही चीज़ मैं आज आपको बताने जा रही हूँ और इस चैप्टर के अंदर हम भगवान बुद्ध के बारे में, जैन के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं।
ओके बेटा, आगे देखिए इसके अंदर, तो इसमें देखिए स्टोरी ऑफ द बुद्धा। अब देखिए जो भगवान बुद्ध की स्टोरी है उसके बारे में इसमें बताया गया है। Siddhartha also known as Gautam the founder of Buddhism. जो सिद्धार्थ है उसे क्या है गौतम के नाम से जाना जाता था और ये क्या है बुद्ध धर्म का संस्थापक था। Was born about two thousand five hundred years ago. इनका आज से पच्चीस सौ साल पहले इनका जन्म हुआ था। This was a time of rapid change in the life of people. और ये एक ऐसा समय था बेटा जिस समय लोगों की लाइफ के अंदर बहुत अधिक चेंजमेंट आ रहे थे, जैसा कि आप हम सभी ने क्या है चैप्टर फाइव में देखा था। Some kings in the Mahajanapada were growing more powerful. जैसे महाजनपद के बारे में हमने चैप्टर फाइव में रीड किया था, तो उसके अंदर क्या था बेटा, जो बहुत सारे राजा थे वो क्या है बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो गए थे। न्यू सिटीज़ वर डेवलपिंग, नए नए शहर डेवलप हो रहे थे। And life was changing in the villages as well. और जो लाइफ थी वो क्या है गांव के अंदर भी चेंज हो रही थी। Many thinkers were trying to understand these changes in society. बहुत सारे थिंकर्स थे, बहुत सारे विचारक थे जो क्या है इन समाज के अंदर जो चेंजेस आ रहे थे उनको समझने की कोशिश कर रहे थे। And they also wanted to try and find out the true meaning of life. और वो जो थिंकर्स थे वो क्या है इन सभी के जवाब जानने के लिए इच्छुक हो रहे थे और वो लाइफ का जो असली मीनिंग है, ट्रू मीनिंग है, उसके बारे में भी वो उसको समझने की कोशिश कर रहे थे। The Buddha belong to a small gana known as the Sak Shakya गान शाक्यगण एंड वाजा कायस्थ। जो भगवान बुद्ध थे वो क्या थे बेटा, कायस्थ फैमिली से बिलोंग करते थे और वो क्या है शाक्य गण के से ही बिलोंग करते थे। When he was a young man, जब वह छोटी सी एज के अंदर थे, he left the comfort of his home in search of knowledge. तो उन्होंने क्या बेटा अपने घर की जितनी भी सुख थे, आराम थे, उन सभी को कंफर्ट्स को त्याग दिया, छोड़ दिया और वो ज्ञान की खोज में निकल गए। He wandered for several years, वो बहुत सालों तक क्या है इधर से उधर घूमते रहे। Meetings and holding discussions with other thinkers, वो बहुत सारे अदर थिंकर्स से मिले, उनसे बातचीत की। He finally decided to find his own path to realization. और लास्ट में उन्होंने क्या बेटा एक डिसीजन लिया कि अब उन्हें अपनी सच्चाई का खुद ही मार्ग खोजना होगा। And meditated for days on end under a peepal tree at Bodh Gaya. और इसके बाद क्या है बेटा इन बिहार, वो बिहार के बोध गया में एक पे, पीपल के पेड़ के नीचे वो कई दिनों तक लगातार उन्होंने ध्यान मग्न किया, मेडिटेशन की और उसके बाद क्या उन्हें बेटा ज्ञान की प्राप्ति हुई। वेयर ही अटेंड एनलाइटमेंट, जहाँ उन्होंने क्या, जहाँ उन्हें क्या है ज्ञान की प्राप्ति हुई, नॉलेज उन्हें प्राप्त हुआ। आफ्टर that इसके बाद he was known as the Buddha, और इसके बाद क्या है बुद्ध के नाम से जाने जाने लगे, और द वाइस वन, और उन्हें क्या है बहुत ही मतलब समझदार व्यक्ति के रूप में जाना जाने लगा। He then went to Sarnath near Varanasi, उसके बाद वो वाराणसी के पास जो सारनाथ नामक स्थान था वहाँ पर गए। Where he taught for the first time, जहाँ पर उन्होंने अपने उपदेश दिए पहली बार। सबसे पहले उन्होंने अपने उपदेश कहाँ दिए थे, सारनाथ में दिए थे। और उन्होंने जो उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो कहाँ हुई थी? बोध गया में, बिहार के बोध गया में हुई थी। He spend the rest of his life travelling on foot, और वो उन्होंने वहाँ पे अपने लाइफ के बहुत सारे साल गुजार दिए। Going from one place to another, वो एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहे। टीचिंग पीपल, लोगों को संदेश देते रहे। Till he passed away at Kushinara, और अंत में उनकी जो मृत्यु हुई बेटा वो कहाँ पर हुई? कुशीनारा नामक स्थान पर उनकी डेथ हो गई, उनकी मृत्यु हो गई। ओके बच्चों, समझ में आया? आगे देखिए बेटा, ये भगवान बुद्ध के बारे में बेटा बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, इसको ध्यान से समझना, और मैं आपको एक एक वर्ड को बहुत ईजी तरीके से समझा रही हूँ। The Buddha taught that life is full of suffering and unhappiness. अब देखिए जो भगवान बुद्ध थे उन्होंने बेटा लाइफ के बारे में क्या बताया कि जितनी भी लाइफ है क्या है वो दुखों से भरी हुई है और चारों तरफ क्या उदासी ही उदासी है। This is caused because we have cravings and desires. ऐसा इसलिए है क्योंकि हम सभी जो मानव है हमारी क्या बेटा बहुत सारी इच्छाएँ होती हैं, which often can not be fulfilled, और कुछ उनमें से पूरी हो जाती हैं, कुछ पूरी नहीं होती हैं। फिर भी क्या है पूरी होने के बाद भी हम सोचते रहते काश हमें ये भी मिल जाता। Sometimes even if we get what we want, कई बार क्या है हमें, हम जो चाहते हैं जब हमें वो मिल भी जाता है तो भी क्या होता है वी आर नॉट सेटिस्फाइड, तो भी हम क्या सेटिस्फाई नहीं होते हैं। एंड वांट इवन मोर, और हम इससे भी ज़्यादा पाने की कोशिश चेष्टा रखते हैं। The Buddha described this as thirst और तन्हा, और जो भगवान बुद्ध थे इन्होंने इसे क्या है लालसा, थर्स्ट होती है लालसा या लालच या तन्हा कहा था। He taught that his constant craving could be removed by following medi-, moderation in everything. उन्होंने क्या कहा कि हम इन सभी चीज़ों से मुक्ति पा सकते हैं किसके द्वारा, अगर हम मेडिटेशन करें, ध्यान करें, भगवान की पूजा करें और हम सब चीज़ों क्या है मॉडर्नाइजेशन करके देखें तो क्या है हम इसके द्वारा हम इन सब चीज़ों से मुक्ति पा सकते हैं। He also taught people to be kind. उन्होंने क्या कहा लोगों से कि आप लोग क्या है दूसरों के लिए दयालु बनो, and to respect the life of others, और दूसरों की लाइफ जो लाइफ है उसकी रिस्पेक्ट करो, इंक्लूडिंग एनिमल्स, पशुओं के साथ प्यार करो। He believe that the results of our actions, और वो क्या कह, उन्हें क्या विश्वास था कि हम जब ये इतना सारा अच्छा अच्छा कार्य करेंगे, वे, वेदर गुड और बैड, कि हमारा चाहे कोई भी काम है, कर्म है, वो चाहे अच्छा है या बुरा है, affect us both in this life and the next, वो ना केवल हमारी इस लाइफ में इफेक्ट करता है बल्कि आगे आने वाली लाइफ के अंदर भी इफेक्ट करता है। The Buddha taught in the language of the ordinary people Prakrit, और जो भगवान बुद्ध थे इन्होंने अपनी जो उपदेश दिए थे वो आम भाषा में दिए थे, जो उस समय कौन सी भाषा थी, प्राकृत भाषा थी। So that everybody could understand his message, ताकि जितने भी लोग हैं सभी क्या है उनके मैसेज को, उनकी बातों को आसानी से समझ सकें। He also encourage people to think for themselves rather than to simply accept what he said. इसके अलावा उन्होंने लोगों को एंकरेज किया, उत्साहित किया ये चीज़ समझने के लिए कि, अ, दूसरे लोग क्या कह रहे हैं, दूसरे लोग क्या समझना चाह रहे हैं।
उन चीज़ों को ध्यान से समझिए। Let us see how he did this. और अब अब हम देखेंगे कि उन्होंने इन सब चीज़ों के बारे में किस प्रकार से बताया, कैसे किस प्रकार से उन्होंने इस चीज़ को समझाने की कोशिश की। तो देखिए बच्चों, ये था बेटा आपका भगवान बुद्ध के बारे में। अब आप एक बार इस डायग्राम को देखिए। तो देखो बेटा, ये जो डायग्राम दिखाया गया है, इस डायग्राम में क्या बताया गया है कि जो डायग्राम है ये क्या एक बिल्डिंग है और जिसका स्तूप के नाम से जाना जाता है। तो ये एक ऐसा एरिया था जहाँ पर क्या है भगवान बुद्ध ने अपने उपदेश दिए थे। तो भगवान बुद्ध के जो उपदेश थे वो उन्होंने ऐसे स्तूप के अंदर बैठकर, ऐसे स्तूप वाले एरिया के अंदर उन्होंने अपने उपदेश दिए थे, जिसके बारे में इस चैप्टर के अंदर बताया गया। तो देखिए ये इस टाइप के स्तूप थे जहाँ पर भगवान बुद्ध बैठकर अपने संदेश, अपने मैसेजेस लोगों तक पहुँचाते थे। तो आगे देखिए बेटा, ये अब इसके इससे रिलेटेड उन्होंने एक स्टोरी बताई है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, इसको ध्यान से सुनिएगा। द मतलब ये क्या है बेटा, तो इन्होंने इन सब के बारे में बताया। जो भगवान बुद्ध थे उन्होंने यही कहा कि जो इंसान है बेटा वो उसकी जो इच्छाएँ होती है वो कभी नहीं मरती हैं। जो इंसान है वो क्या हमेशा कुछ ना कुछ पाने की कोशिश करता रहता है, हमेशा उसके अंदर जो डिज़ायर्स होती हैं, इच्छाएँ होती हैं, अगर वो पूरी भी हो जाती हैं, फुलफिल भी हो जाती है, तो उसके बाद भी क्या है वो और अधिक पाने की चेष्टा करता है, और अधिक पाने की कोशिश करता है। जो उसे आज मिल जाता है वो उससे भी ज़्यादा पाने की कोशिश करता है। तो इसके अंदर यही सब सब कुछ बताया गया है। तो ये बहुत बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है बेटा और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। आप इस चैप्टर को अच्छे से सारी वीडियो को अच्छे से देखोगे बेटा, वीडियो पॉज नहीं करनी है, एक एक पॉइंट को अच्छे से समझना है, तभी आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो पाएंगे। फिर भी बेटा अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप मुझसे डिस्कस करोगे। आज हमने इसका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर लिया है, जो इसका रिमेनिंग पार्ट है वो हम आगे नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे डिस्कस। आज तक के लिए बेटा इतना ही है, बाकी रिमेनिंग पार्ट हम नेक्स्ट में करते हैं। ओके, थैंक यू बेटा, have a nice day, bye bye.